Green gram या हरी मूंग, ये High Protein का एक बहुत ही गुड सोर्स है। इसे हम अक्सर स्प्राउट्स के रूप में प्रयोग करते हैं, लेकिन इसके साथ साथ हम इसकी पत्तियों को भी अनेक प्रकार की रेसिपीज़ के रूप में तैयार कर सकते हैं। इसको हम आसानी से अपने गमलों में लगा सकते हैं। उसके लिए आप कुछ मूंग की सीड्स लेंगे और इस तरह उनको गमले में डाल देंगे। ऊपर से मिट्टी डालकर पानी छिड़क देंगे और इसकी कुछ, इसको कुछ पत्तियों से इस तरह ढककर आप रख देंगे ताकि वो जल्दी से ग्रो कर लें। तो मैंने यहाँ केले की कुछ पत्तियों को इनके ऊपर ढक दिया है और देखिए ये दूसरे दिन ही इतने अच्छे से निकल आते हैं। ये बहुत जल्दी से ग्रो करते हैं और आज इनको सेकंड डे है और ये इतने बड़े हो गए हैं। शाम तक और भी अधिक ग्रो कर जाते हैं। बीच बीच में इन पर आप थोड़ा पानी स्प्रे करते रहिए और तीसरे दिन ये काटने योग्य हो जाते हैं। आज इनको लगाए चौथा दिन है और ये अच्छे खासे बड़े हो गए हैं इस तरह से। अब मैं इनको थोड़ा काट कर इनका जूस तैयार करूँगी। इनका green leaf body detox juice तैयार करने के लिए हम कुछ पत्तियों को लेंगे और साथ में एक आंवला, जो कि विटामिन सी का एक बेहतरीन विकल्प है। तो थोड़ी पालक की पत्तियाँ इसमें लेंगे और कुछ बीटरूट और एक मौसमी भी मैं इसमें ऊपर से डालूँगी, जो इसके स्वाद को और बढ़ा देगी और बहुत ही न्यूट्रिशियस ये तैयार बनकर तैयार हो तैयार हो जाएगा। साथ में कुछ धनिया की पत्ती लेंगे और पुदीना की। ये सभी मैंने अपने गमलों में ग्रो किया हुआ है। इन सभी को आप पानी से अच्छे से वॉश कर लेंगे और एक मिक्सी के जार में डाल देंगे इस तरह से, और साथ में दो पीस आप अदरक के भी इसमें डाल सकते हैं। अब इन्हें अच्छे से छान लेंगे इस तरह से, और ऊपर से एक मौसमी का जूस भी आप इसमें से इसके ऊपर इसमें मिक्स कर लेंगे। ये ग्रीन पत्तियों का जूस हमें कई गंभीर बीमारियों से बचा कर रखता है, जैसे कि बीपी, शुगर, पीसीओडी, थायराइड, खांसी, खून की कमी या सर्वाइकल या हड्डियों की कई प्रॉब्लम से हमें बचाती है।
इसके साथ साथ इसके जूस से हमारे बाल और हमारी स्किन बहुत अच्छी रहती है। बालों की ग्रोथ होती है और स्किन हमारी ग्लोइंग बनती है।
इसके अलावा हम इसे सैलेड के रूप में भी इस तरह से यूज़ कर सकते हैं। इसके लिए आप खीरा, गाजर, बीटरूट या और भी कई चीज़ें डालकर, ककड़ी वगैरह आप इसमें इसकी पत्तियों को बारीक काट कर इस तरह से डाल देंगे और ऊपर से नींबू का रस डालकर आप इसमें भुना हुआ जीरा डाल सकते हैं और कुछ थोड़ा सॉल्ट डालकर वाइट सीसम यानी कि सफ़ेद तिल डालकर इस तरह से इसको और भी टेस्टी बना सकते हैं। इसके अलावा आप इसकी पत्तियों को काटकर आलू के साथ इसकी सब्ज़ी बना सकते हैं या इसको खाली भी आप साग की तरह यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ इसकी सब्ज़ी कुछ इस तरह से तैयार की है। इसके लिए मैंने एक कढ़ाई में थोड़ा मस्टर्ड ऑयल डाला है और इसमें थोड़ा जीरा डालकर थोड़ी प्याज डाली है और कुछ लहसुन की कलियाँ डालकर हींग और थोड़ा सा रॉक सॉल्ट डालकर मैं इसमें कटा हुआ आलू डालकर थोड़ी देर ढकूँगी और क्योंकि इसको थोड़ा पकने में टाइम लगता है और पत्तियाँ जल्दी पक जाती हैं। थोड़ा पकने के बाद इसमें कटी हुई पत्तियाँ मिक्स कर देंगे और उसी के साथ साथ इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग आप इसमें हरी मिर्च डाल सकते हैं ताकि इसका स्वाद और बढ़ जाए। इस तरह से यह हमारी टेस्टी रेसिपी तैयार हो जाती है। तो फ्रेंड, मार्केट में आजकल सब्जियाँ बहुत ही महंगी हैं और केमिकल युक्त हैं, तो आप इस तरह से ऑर्गेनिक पत्ते वाली सब्जियाँ आसानी से अपने गमलों में लगा सकते हैं। ये मूंग का साग बहुत जल्दी तैयार हो जाता है। इसे आप तीन चार दिन बाद इसमें से पूरा निकाल लीजिए और फिर से सीड्स डालकर लगा सकते हैं दोबारा से इसको और तैयार कर सकते हैं। इसी तरह इसकी और भी बहुत सी रेसिपीज़ बनाकर आप इसको यूज़ कर सकते हैं। इसे पराठे में, पूरी में, डोसे में कुछ भी आप बनाकर तैयार कर सकते हैं और बच्चों को दे सकते हैं ताकि उनको पूरा पोषण मिल जाए। तो फ्रेंड, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई टिप्स के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर। इसी के साथ साथ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं अगर आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं, और साथ में लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें।